हेलो मित्रों, मैं पूजा आपको अपने यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। मित्रों, अगर हमारा वीडियो आपको थोड़ा भी हेल्पफुल लगे तो हमारे वीडियो को लास्ट में जाके सब्सक्राइब करके ही जाइएगा, ये मेरे आपसे रिक्वेस्ट है। देखिए मित्रों, आज हम बात करेंगे कि नौवें मंथ में जब शिशु आपका हेड डाउन करता है तो आपको ये पांच लक्षण नज़र आते हैं। अगर आप इन लक्षणों को गौर से और ध्यान से और मेरी बातों को ध्यान से और मेरे वीडियो को पूरा देखते हैं तो आपको ये समझ में आ जाएगा कि अब आपका शिशु हेड डाउन कर लिया है और अब आपकी डिलीवरी कभी भी हो सकती है। तो देखिए मित्रों, आपको डॉक्टर अल्ट्रासाउंड करके ये बता देगा कि आपकी डिलीवरी कब तक हो जाएगी। आपके अब इस समय आपके एक अल्ट्रासाउंड डॉक्टर करेगा और अल्ट्रासाउंड में अगर स्फेलिक पोजीशन एक जगह लिखा होता है स्फेलिक पोजीशन, अगर ये लिखा है तो ये समझ जाएं कि आपका बेबी हेड डाउन कर लिया है। इसका, इसके अलावा आपके बॉडी में कुछ ऐसे सिम्टम्स भी दिखाई देंगे जिससे आप ये अंदाज़ा लगा लेंगी और आप खुद से समझ पाए जाएंगी कि आपका शिशु अब हेड डाउन पोजीशन में आ गए हैं। तो चलिए देखते हैं कि वो कौन से लक्षण हैं। तो देखिए मित्रों, जब आपका बच्चा हेड डाउन करता है तब आपको नीचे के भाग यानी कि पेल्विस एरिया पर दबाव पड़ेगा। जब आपका बेबी नॉर्मल डिलीवरी के पोजीशन में आता है तो आपके पेट का पूरा भार नीचे की तरफ आ जाता है, क्योंकि डिलीवरी में सबसे पहले बेबी का सिर ही बाहर आता है। ये बात सबको पता होती है और आपको भी पता होनी चाहिए। जब बेबी सही पोजीशन में आता है तो आपके पेट के नीचे यानी कि आपके पेट के निचले हिस्से में खिंचाव महसूस होता है आपको। इसलिए इस समय कई महिलाएं बैठकर कोई काम करने में अनकंफर्टेबल महसूस करती हैं, यानी कि वो कर नहीं पाती हैं, उनको परेशानी होती है, दिक्कत होती है, या फिर वो उकड़ू नहीं बैठ पाती या बैठकर झाड़ू नहीं लगा पाती, पोछा नहीं लगा नहीं लगा पाती, तो वो नहीं करती। तो ये सब काम आपको इस समय करना चाहिए। थोड़ा ही करें, अपने ही रूम में लगाएं, लेकिन आप इस समय लगाएं। तो देखिए मित्रों, जब आपका शिशु हेड डाउन करता है तो आपके वेजाइना का जो भाग है वहाँ स्ट्रेच करता है, यानी खिंचाव महसूस होता है और काफ़ी प्रेशर सा महसूस होता है। जो आपके बाल वाला, बाल के जो ऊपर वाला पोर्शन है वहाँ पे बहुत ज़्यादा खिंचाव महसूस होने लगता है। दूसरी बात यह है कि आपके वेजाइना का जो हड्डी है, ऊपरी हिस्सा, वह आपका ज़्यादा दर्द करने लगता है। अगर आप इंडियन टॉयलेट का इस्तेमाल करती हैं तो उसमें बैठने उठने और करवट लेकर सोने में आपको काफ़ी दर्द महसूस होता है, क्योंकि इस समय आपके शिशु का सिर आपके पेल्विक गर्डन में जाके फिक्स हो जाता है। नॉर्मल डिलीवरी के लिए तो ये दर्द नॉर्मल है, घबराने की ज़रूरत नहीं है। इसके अलावा जब आपका बेबी हेड डाउन कर लेता है तब उसका सिर और हाथ दोनों नीचे की तरफ और उसका पैर ऊपर की तरफ मूव करेगा, यानी कि आपको महसूस होगा, जिससे आपको ऊपर की तरफ हल्का फील होता है और नाभि के नीचे का पेट काफ़ी भारी आपको महसूस होगा और आपको ऊपर की तरफ बेबी का किक इस समय महसूस होगा क्योंकि आपका बेबी नीचे की तरफ आ गया है। इस समय आपको भूख भी ज़्यादा लगती है क्योंकि इस समय आपके ऊपर का जो भाग है वो खाली हो गया है या आपको हल्का महसूस होता है और आप जो भी खाएंगी वो आसानी से डाइजेस्ट हो जाता है। पहले मंथ के मुताबिक इसके बाद जब आपका बेबी हेड डाउन कर लेता है तो आप तो आपका डिस्चार्ज भी बढ़ जाता है क्योंकि आपके शिशु का सारा भार नीचे यानी आपके वेजाइना पर पड़ता है, जिसकी वजह से बच्चेदानी का मुंह अब कभी भी खुलने वाला होता है, जिसकी जिस जिसकी वजह से आपकी बॉडी जो है भारी मात्रा में डिस्चार्ज रिलीज करना शुरू कर देती है। ये सारी सिम्टम्स आपको चौंतीस मंथ से अड़तीस मंथ के बीच में दिखाई देने लगेगा। इस समय आपकी नॉर्मल डिलीवरी हो सकती है क्योंकि आपका बच्चा अब हेड डाउन कर लिया है। तो मित्रों, ये कुछ सिम्टम्स को देखकर आप ये अंदाज़ा लगा सकती हैं कि अब आपकी डिलीवरी कभी भी हो सकती है। बाकी जो डॉक्टर आपको चेक कर रहे हैं और अल्ट्रासाउंड कर रहे हैं उसमें भी आपको साफ-साफ डॉक्टर बता देंगे और उसमें मेंशन भी कर दिया जाता है, यानी कि डॉक्टर आपको मेंशन भी कर देंगे कि आपको इस दिन डिलीवरी हो जाएगी। तो मित्रों, आपको अगर हमारा इन्फॉर्मेशन कैसा लगा, अगर अच्छा लगे तो हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर कीजिएगा और जाते-जाते सब्सक्राइब करके जाइएगा, ये मेरा आपसे रिक्वेस्ट है। और लाइक शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। आप अपना और अपने बेबी का अच्छे से ख्याल रखिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक धन्यवाद। Thank you for watching. आप अपना और अपने बेबी का ख्याल।